हेलो फ्रेंड्स देखिए कुछ पौधे तो हमारे सही हो गए है ग्रीन होना शुरू हो गया जो आप लोग कह रहा थे कि मैंने वेट किया तो बरतु में च्छेवडा ने इनको ऐसे रखा तो कुछ तो सही हो गया है बस एक अभी नहीं हुआ है लग रहा पतर यह सूप जाग हुआ है इसके लिए मैं सोच रही ना कि वेट करूँ अब इसको गर चेवड़ूंगी ना टश करूंगी तो हो सकता है मर जाए पौधा मेरा अभी मैंने इसको वाटरिंग नहीं की है आज क्योंकि इसमें काफी पानी है तो हो सकता है ओबर वाटरिंग के वज़े से ऐसा हो हो तो मैं अभी इसको पूरा सूखने देती हूं गंबले को उसके बाद मैं वाटरिंग करूंगी यह देखिए सबसे अच्छा यही वाला है जो कि मैंने एक ही क्लेमेंट में चालो को रखा हुआ है अभी और अभी मैंने इसको बहुत ज़्या धूप नहीं रखा है क्योंकि वैसे यह मुर्जा हुआ हुआ है अगर मैं इसको धूप में रख दूंगी न तो और फिर तो पका शोर है कि सब्सक्राइब हो जाएगा तो इसलिए कोशिश है भी कि सब्सक्राइब आती है मौनिंगे दस बजे दस-पंदे मिनट के उसके बाद नहीं आती है तो अभी मैं इस पर ट्राइल कर रही हूं वैसे मेरे साथ ऐसा होता नहीं पता नहीं कूँ जस तो यहां पर देख रहा है कि पौधि में या तो जाला दूप लग रही है या फिर बहुत कम लग लग लिए तो मेरे सारे पौधि बहुत सब्सक्राइब नहीं कर रहा है देख रहे हैं अब देख तो इसी के वेट कर दो यह तो खर लग तो गया है वह तीनो यह तो नहीं लगा अभी और यह कर दो लेती हुए पानी सुखने देती हूं तो पहले कि रही हो जाए और वह वाट्रिंग से भी पहुत है तो कोशिश कर रही हूं कि इसे वाटर ना दूँ आज और अगर कर पानी रहेगा तो कल भी नहीं दूँगी अगर मॉस्ट रहेगी मिट्टी तो भी पहले मैं इसक ही हो गया तो यानि कि ओवर वाटरिंग को जैसे कंडिशन होता आप लोग भी सीख जाएंगे और मुझे तो ख्या सीख मिली ही है तो इसलिए मैं वीडियो को अपडेट करके आप लोग को दिखा रही हूं शोर कर रही हूं यह कि अगर आपके साथ ऐसी कभी सिच्वेशन है तो आप लोग मेरी जो वीडियो देखके अपनी समस्या का समधान कर सकें बस यह चोटी सी वीडियो आप लोग के लिए है जो मुझे काम करते